नमस्कार दोस्तों, मैं भुवन मंडारी Candlestick Analysis में आप सभी का हार्दिक स्वागत है आज हम इस वीडियो में How to Trade Binary Options Using Support and Resistance Perfect Support and Resistance को यूज करके सभी Trades Win करने का Secret सीखेंगे जिसका Accuracy आज तक आपने इंटरनेट पर जितना भी Support and Resistance का वीडियो देखा है उन सभी में ये सबसे बेस्ट वीडियो रहेगा, रिजल्ट के मामले में Support and Resistance एक चार्ट पर एक घंटे में एक दो, मैक्सिमम तीन, चार तक सिगनल्स मिलते हैं लेकिन आप देखेंगे, आपने वीडियो भी देखेंगे, जो गलत तरीका से सिखाते हैं एक चार्ट में, एक स्क्रीन में आपको 18 support resistance दिखा देंगे, लेकिन वो वैसा कोई दिखाता है, तो समझ जाईएगा, वो गलत दिखा रहा है जैसे यह resistance, यहाँ पर support, यहाँ पर support, यहाँ पर support, यहाँ resistance, यहाँ पर support, यहाँ resistance, यहाँ support, यहाँ resistance, यहाँ support, अब यहाँ support इस तरह से सिखाते हैं जो बिलकुल गलत है, वैसा strategy बिलकुल काम नहीं करेगा, वैसा विश्वास मत कीजेगा एक screen में एक time पर आपको एक दो मुस्किल से एक दो signals मिलते हैं support और resistance के और इस तरह से screen में ये support resistance के line भर देते हैं उसके बाद पता नहीं चलता है कौन सा support है कौन सा resistance है तो इस तरह का support and resistance पर अब आपको trade नहीं करना है next candle prediction के लिए तो कैसा support and resistance पर हमें trade करना है इससे पहले भी मैंने एक video बनाया था और आज मैं इसमें और कुछ 8 करके आपको थोड़ा easy बना रहा हूँ तो हम support के लिए A देखेंगे A बननेगा तो हम support का signal लेंगे और perfect भी बनेगा English का capital भी बनेगा तो हम down का signal लेंगे और यहाँ पर देखिए यहाँ पर यह भी बना है यह high है यहाँ low है यहाँ से यहाँ जाईए यह complete करेंगे तो यह भी दिएगा तो यह आपको शुरू में confused हो तो आप क्या कर सकते हैं यहाँ जाकर एक jig jack indicator ले सकते हैं मैंने trend line पर बताया था वही setting है deviation 5 का है यह depth 7 का होगा और bake step 2 का होगा 5,7,2 का jig jack लगाना है और उसके बाद आपको यहाँ पर B है, A है, क्या बना है, क्या नहीं बना है यह आपको clear दिख जाएगा और इसमें भी मैं secret बताऊंगा जो ज़्यादा काम करेगा जैसे देखिए यहाँ पर यह English का capital B बना है भी बनने के लिए क्या होगा, यह उपर वाला जो दो lines है यह लगबग equal होना चाहिए, equal होता है तो वो भी बनता है, जैसे हम यहाँ पर एक horizontal line लेंगे, यहाँ पर एक signal था, इसलिए मैं इसको explain कर रहा हूँ, यहाँ से हम एक horizontal line लेंगे, यह मैंने horizontal line लिया, आपको थोड़ deeply explain करने के लिए, तो यह मैं इसका thickness थोड़ा बढ़ा देता हूँ, यह ताकि आपको आसानी से यह समझ में आ जाए, यह मैंने इसका thickness पर बढ़ाया, अब हमें signal कहां मिला था, उसके top पर रखना है, यहाँ पर यह leg reject है, और यहाँ पर spinning top बना है, shooting star जैसा, यह बहुत अच्छा काम करता है, spinning top जहाँ center पर doji जैसा body होता है, और उपर और नीचे परावर leg होते हैं, तो वैसा यहाँ पर reversal pattern बना था, हमें shooting star, spinning top, berry single fin, यह तीन में से कोई एक यहाँ पर perfect average pattern चाहिए, बड़ा जादा बड़ा बनेगा, तो वो फिर effective काम नही करेगा, तो यहाँ पर जाँ signal बना है, वहाँ पर आपको horizontal line रखना है, और देखना है, यह भी बना है कि नहीं, बिल्कुल भी बना है, अब पीछे वाला line, अगर तुलनात्मक रूप में, इसके top में आपने यह रखा है, पीछे वाला लगबग equal होना चाहिए, थोड़ा उ बनने का condition मैंने बताया, लगबग equal होना चाहिए, लगबग equal तो नहीं होगा, थोड़ा उपर नीचे होगा, चलेगा, लेकिन जादा फरक नहीं होना चाहिए, अब यह होने के बाद आपको एक secret बताता हूँ, यहाँ पर bearish का signal बना है, spinning top बना है, अगर यह second top है, double top का यह signal है, second top है, इससे पहले वाला first top पर जाईए, अगर यह इससे थोड़ा सा, बिलकुल जरा सा उपर, इसका high, इसके तुलना में थोड़ा बड़ा होता है, देख सकते हैं, इसका high थोड़ा सा बड़ा है, थोड़ा बड़ा होता है, तो वो बिलकुल बहुती perfectly काम करता है, इसका SL रखता हूँ, और यह मैं 1-2 आराम से इसका target ले लेता हूँ, क्योंकि यह इसको break करने के लिए, यह पहला जो top है, इसको break करने के लिए, इसको power चाहिए, इसको break कर दिया तो भी पीछे, दुसरा top है, resistance है, उसको break नहीं कर पाता है, तो next candle के लिए ऐसा बनते ही, दो candles के लिए down का signal लेना है, अब यहाँ पर देखेंगे आपको, यहाँ पर दुसरा भी बना था, जब market यहाँ पर चल रहा था, तब यह जो zigzag है, यहाँ होता है, तो इसके हम top में रखते हैं, यह देखें, इसका top में मैंने रखा, यहाँ पर berry single fin बना था, average berry single fin था, बड़ा नहीं था, इसके पीछे यह second top हुआ, first up पर जाएंगे, इसके पीछे जाएंगे, तो देखेंगे आप यह horizontal line पर जो भी बना था, वो लगबग equal था, और second वाला जो height है, वो थोड़ा सा जादा था, तो ऐसे condition पर यह बहुती दो candles के लिए हमें down का signal लेना है, जो यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर भी same way, सही बना था, बेरी सेंगल फिन average बना था, और यहाँ पर यह जो भी बना है, capital भी बना है, पीछे वाला top को देखेंगे, थोड़ा height जादा था, तो हमें ऐसा signal चाहिए, यह secret है, जादा बहुत जादा नहीं, बहुत जादा होगा, तो फिर भी नहीं होगा, भी clear भी नजर आना चाहिए, लेकिन जरा सा इसका height जादा होता है, तो वो बहुत ही अच्छा काम करता है, तो यहाँ close होते ही, दो candles का हमें signal लेना था, जो यहाँ पर आया, तो अब मैं आपको live treat करके देखाता हूँ, एक, दो, जितने मिलते हैं, यह जल् मैं क्या करूँगा, इसको यहाँ पर पहुच करूँगा, और signal बनने के बाद मैं इसको continue करूँगा, तो देखे, यहाँ पर यह भी जैसा बना था, लेकिन यह जैसा बना था, एक लिए अपका signal लेना है, यहाँ पर हम original line रहेंगे, तो यह लेक जादा हो गया, हमें इतना signal मिलता है, तो मैं इसको continue करूँगा, live tweet करके, यह देखे, यहाँ पर spinning top बना, पहले मैं दो मिनट्स के लिए down का signal लेता हूँ, फिर मैं आपको इसको explain करूँगा, यह मैंने यहाँ थोड़ा नीचे हो गया, यह मैंने यहाँ पर down का signal लिया, मैंने यह क्यों लिया, यह करना है, तो दो मिनट्स के लिए मैंने down का signal लिया, यहाँ हम horizontal line रखेंगे, और इस candle को, इस signal को देखेंगे, यह मैंने यहाँ पर horizontal line रखा, अब मैं इस line को यहाँ थोड़ा इसका thickness बढ़ा देता हूँ, ताकि आपको आसान हो देखने में, यह देखिए मैंने यहाँ पर इ अब मैं क्या करूँगा, इसके top पर रहूँगा, अभी मैंने जो example दिया था, देखिए इसके, मैंने top पर रखा, यह देखिए मैंने इसके top पर रखा, यह देखिए clear भी है, और secret क्या है, इसका पीछे वाला first top जो है, उसका थोड़ा सा बिल्कुल जरा सा उपर है, जरा सा उपर इसका height है, तो यह क्या करता है, हमारा SL को protect करता है, हमारा signal को strong बनाता है, तो यह देखिए, यहाँ पर आप देखिए, बच्चा को पुछेंगे, तो भी यह बता देगा, यह भी बना है, perfect, अगर यह लेख थोड़ा उचा होता, या यह छोटा होता, या यह वाला market नहीं मिलेगा, लेकिन live market में loss कहां पर हुआ, यह आप ढूनना मुस्किल हो जाएगा, इतना बढ़िया काम करता है, देखिए, OTC पर भी यह काम किया, मैंने नीचे ले लिया, signal हमें यहाँ spinning top मैंने दिखाया था, थोड़ी देर पहले दिखाया था, वही signal यहाँ बना था तो यह देखें कैसे दोड़ा, यह काम करता है, अगर यह इससे यह वाला peak थोड़ा सा छोटा होता है, इसको मैं उपर कर देता हूँ, देखिए हमने win किया, इसको मैं उपर करता हूँ, यह थोड़ा सा उपर कर देता हूँ, अगर यह height यहाँ गया होता, तो वह उतना effective result न expected result देता है, जैसे life trade पर अभी मैंने आपको दिखाया, तो अब के लिए perfect A बनना है, इसका ठीक opposite है, इससे पहले भी मैंने explain किया, उस तरह से trade करना है, आज के लिए बस इतना ही, यह वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवार,